एही थया जुलनी हेरानी हो रामा इस पाठ के लेखक शिव प्रशाद मेश्र रूद्र हैं इस पाठ के माध्यम से लेखक ने गाने वजाने वाले समाज की आत्मिक प्रेम देश के प्रती असीम प्रेम, विदेश्टी शाशन के प्रती शोप, आप राधिंता के जंचीरों को उतार फेकने की तिवरिलांसा का वर्नन किया है इसकी प्रमुक पात्र दुलारी का शरीर पहलवानों की तरह कसरती था वह मराथी महिलाओं की तरह धोती लपेट कर कसरत करने के बाद प्याज और हरी मिर्च के साथ चने काती थी वह अपने रोजाना के कारे से खाली हुई ही नहीं थी कि उसके घर के दर्वाजे पर किसी ने दस्तक दी दर्वाजा कोलने पर उसने देखा कि तुन्नू बगल में कोई बंड़ा दवाए ख़ड़ा था दुलारी ने तुन्नू को दाटते हुए कहा कि उसने उसे यहां आने के लिए मना कर रखा था तुन्नू उसके डाट सुनकर सेहम गया वह उसके लिए गांधे आश्रम की खादी से बनी साड़ी लेकर के आया था वह उसे हुली के तिवहार पर नई साड़ी देना चाहता था इस पर दुलारी उसे बुरी तरह फटकारती है कि अभी उसकी उम्र नहीं है ऐसे काम करने की दुलारी तुन्नू की दुई हुई धोती को उपेक्षा पूर्वक उसके पैरों के पास वेक देती है तुन्नू की आखों से कजल मलीन आश्रम की बुंदे साड़ी पर टपक पड़ती है बह अपमानित सा वहां से चला जाता है उसके जाने के बाद दुलारी धोती उठाकर सीने से लगा लेती है और आसों के धपों को चुमने लगती है दुलारी छे महीने पहले टुन्नू से मिली थी भादों की तीज पर खोजवा बाजार में गाने का करेक्रम था दुलारी गाने में निपुन थी उसे पद्दे में सवाल जवाब करने की अद्वुत ख्षमता थी बड़े बड़े शायर भी उसके सामने गाते हुए घबराते थे खुजवां बाजार वाले उसे अपनी तरफ से खड़ा करके अपने जीत सुनिश्चित कर चुके थे उसके विपक्ष में उसके सामने 16-17 साल का टुनू खड़ा था टुनू के पिता यजमानी करके अपने घर का गुजारा करते थे टुनू को आवारों की संगती में शायरी का चस्का लग गया था उसने फैरो हुला को उस्ताद बनाकर कजली की सुन्दर रचना करना सीख लिया था टुनू ने उस दिन दुलारी से संगीत में मुकाबला किया दुलारी को भी अपने से बहुत छोटे लड़के से मुकाबला करना अच्छा लग रहा था मुकाबले में तुन्नो के मुँ से दुलारी की तारीख सुनकर सुन्दर के मालिक फेकू सरदार ने तुन्नो पर लाठी से वार किया दुलारी ने तुन्नो को उस मुमार से बचाया तुलारी तुन्नो के जाने के बाद उसी के बारे में सोच रही थी तुन्व उसे आज अधिक सभ्य लगा था तुन्व ने कपड़े भी सलिके से पहन रखे थे डुलारी ने तुन्व की दियु ही साड़ी अपने संदूक में उठा कर रख दी उसके मन में तुन्व के लिए कॉमल भाव उठ रहे थे तुन्नो उसके पास कई दिन से आ रहा था वे उसे देखता रहता था और उसकी बाते बड़े ध्यान से सुनता था दुलारी का यावन ठल रहा था तुन्नो पंद्रे सोले साल का लड़का था दुलारी ने दुनिया देख रखी थी वह समझ गई तुन्नो और उसका संबन शरीर काना होकर आत्मा का है वह यह बार तुन्नो के सामने स्विकार करने से डर रही थी उसी समय फेकु सरदार धोतियों का बंडल लेकर दुलारी की कोठरी में आता है फेकु सरदार उसे तीज पर मनारसी सारी दिलवाने का वाइदा करता है जब दुलारी और फेकु सरदार बातचीत कर रहे थे उसी समय गली में से विदेशी वस्तरों की होली जलाने वाली टोली निकली चार लोगों ने एक चादर पकड़ रखी थी जिसमें लोग धोती, कमीच, पूरता, टोपी अधी डाल रहे थे दुलारी ने भी फेकु सरदार का दिया मैंचेस्टर और अलंका शायर की मीलों की बनी बारिक सूत की मकमली किनारे वाली धोतियों का बंडल फेली चादर में डाल दिया अधिकता लोग जलाने के लिए पुराने कपड़े फेक रहे थे दुलारी की खिड़की से नया बंडल फेकने पर सबकी नजर उस तरफ उठ गई जलूस के पीछे चल रही खोफिया पलीस के रिपोर्टर अली सगीर ने भी दुलारी को देख लिया था दुलारी ने फेको सरदार को उसकी किसी बात पर छाडू से पीट पीट कर घर से बाहर निकाल दिया था जैसे ही फेको दुलारी के घर से निकला है उसे पुजे इस रिपोर्टर मिल जाता है जिसे देखकर वह छेप जाता है दुलारी के अंगन में रहने वाली सभी इस्तियां इकठी हो जाती हैं सभी मिलकर दुलारी को शांत करती है सब इस बात से हरान थी कि फेंको सरदार ने दुलारी पर अपना सब कुछ नियुच्छावर कर रखा था फिर आज उसने उसे क्यों मारा दुलारी ने भी इदुफेकू ने उसे रानी बना कर रखा था तो उसने भी अपनी इज़त अपना समान सभी कुछ उसके नाम कर दिया था एक नारी के समान की कीमत कुछ भी नहीं है पैसों से तन खरी गया जा सकता है पर एक औरत का मन नहीं खरीदा जा सकता उन दोनों के बीच जगड़ा टुन्नू को लेकर हुआ था सभी इस जियां बैठी बात कर रही थी कि जिंगोर ने आकर बताया कि टुन्नू महाराज को गोरी सिपाईों ने मार दिया और लास भी बे लोग उठा कर ले गए टुन्नू के मारे जाने का समाचा सुनकर दुलारी की आँखों से वीरल आस्मों की धारा बेह निकली उसकी पडोसी ने भी दुलारी के दिल का हाल जान गई थी सभी ने उसके रोने को नाटक समझा लेकिन दुलारी अपने मन की सचाई जानती थी उसने तुन्नो की दियोई साधारन खदर की धोती पहन ली वह जिंगुर से तुन्नो की शेहिदी स्थल का पता पूछ कर वहाँ जाने के लिए घर से निकली घर से बाहर निकलते ही थाने के मुश्य और फेकु सरदार ने उसे थाने चलकर अमन सभा के समारों में गाने के लिए कहा रधान समवादाता ने शर्मा जी की लाई हुई रिपोर्ट को मेज पर पटकते हुए डाटा और अखवार की रिपोर्टरी छोड़कर चै की दुकान खोलने के लिए कहा उनकी द्वारा लाई रिपोर्ट को उसने अलिफ लैला की कहानी कहा जिसे प्रकाशित करना वह उचित नहीं समझता था उनकी दी हुई रिपोर्ट को चापने से उसे अपनी एकवार के बंध हो जाने का भै है इस पर संपाधक ने सर्मा जी को रिपोर्ट पढ़ने के लिए कहा सर्मा जी ने अपनी रिपोर्ट का शिर्शक एही ठेया जुलनी हेरानी हो रामा रखा था उनकी रिपोर्ट के अनुसार कल 6 अप्रेल को नेताओं की अपील पर नगर में पूर्ण हड़ताल रही खुम्चे वाले भी हड़ताल थे सुबह से ही विदेशी वस्त्रों का संग्रह करके उनकी होली जराने वालों के जुलूस निकलते रहे उनके साथ प्रसिद गायक तुन्नू भी था जुलूस ताउन हाल पहुँचकर समाप्त हो गया सब जाने लगे तो पुलिस के जमातार अली सगीर ने तुन्नू को गालें दी तुन्नू के प्रतिवात करने पर उसे जमाधार ने बूट से ठोकर मारी इससे उसकी पसली में चोट लगी पहगिर पड़ा और उसके मुह से खुन निकल पड़ा गोरे सनिको ने उसे उठा कर गाड़ी में डाल कर अस्पताल ले जाने के स्थान पर वरुना में प्रवाहित कर दिया जिसे संबादाता ने भी देखा था इस टुन्नो का दुलारी नाम की गौनहारी से संबंधित था कर शाम अमन सभा द्वारा टाउन हॉल में आयोजित समारो में जहां जंता का एक भी प्रतिनिधी उपस्तित नहीं था दुलारी को नचाया गवाया गया था टुन्नो की मृत्यू से दुलारी बहुत अदास थी उसने खदर की साधारन धोती पहन रखी थी वह उस स्थान पर गाना नहीं चाहती थी जा आठ गिंटे पहले उसके प्रेमी की हत्या कर दी गई थी फिर भी कोक्याद जमादार अली सगीर के कहने पर उसने दद फरेश्वर में एही थया जुलनी हेरानी हो रामा कांसो मैं पूछू गाया जिस इस्तान पर टुन्नो किरा था उधर ही नजर जमाए हुए गाती रही गाते गाते उसकी आँखों से आशु बह निकले मानो टुन्नो की लास को वरुना में फेकने से पानी की जो भूने चिटकी थी वे अब भी दुलारी की आँखों से बह निकली हैं संपादक मोहदे की रिपोर्ट तो सत्य लगी परंतु वे इसे छाप नहीं सकते